तो आज की इस वीडियो में हम लोग businessman और entrepreneur में क्या डिफरेंस होता है, ये दोनों एक दूसरे से कैसे अलग है, हम लोग कैसे कहेंगे कि ये जो है वो businessman है और ये जो है वो entrepreneur है, हम लोग कैसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं इन दोनों को, वो समझेंगे। क्योंकि ये बहुत कंफ्यूजिंग टर्म है, राइट, कि क्योंकि दोनों मोस्टली वही चीज़ कर रहे हैं, लेकिन एक को बोला जाता है entrepreneur, दूसरे को बोला जाता है businessman. ऐसा क्यों? ओके, तो हम लोग सबसे पहले मीनिंग से स्टार्ट करेंगे। तो आने वाली कुछ वीडियोस में आ, मैं की डिफरेंसेस किसी भी दो टर्म का लाइक प्रेजेंट करूंगा जो मुझे कंफ्यूजिंग लगता था। अगर आपको भी कोई टर्म बहुत कंफ्यूजिंग लगता है और लगता है कि दोनों सेम ही है ऑलमोस्ट, अगर आप उस पर वीडियो चाहते हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, मैं उस पर बनाने की पूरा कोशिश करूँगा। ओके, तो सबसे पहले businessman का मतलब क्या होता है? तो a businessman is someone who sets up a business with an existing idea. तो businessman क्या क्या करता है कि जो आइडिया मार्केट में ऑलरेडी है उसी से अपना एक बिजनेस खड़ा कर देता है। मतलब वो अगल बगल देखता है कि ये जो सामने वाले का कपड़े की दुकान है ना वो बहुत चल रही है, तो उसने क्या किया, उसने उसका आइडिया कॉपी चोरी कर लिया और फिर उसके बगल में ही जाके उसने या थोड़ी दूर में ही उसने भी एक कपड़े का दुकान खोल लिया। तो ये जो माइंडसेट होता है वो होता है businessman का, उसको जस्ट प्रॉफिट कमाना है कैसे भी। ओके, तो ये क्या करते हैं, ये एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट को ही ऑफर करते हैं, जो एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट और सर्विस मार्केट में थी, ऑलरेडी थी, उसी को वो ऑफर करते हैं। तो ये होता है businessman. तो अपने entrepreneur क्या करते हैं, तो entrepreneur क्या करते हैं, वो एक person, entrepreneur is a person who starts an enterprise with a existing sorry with a new idea और concept अंडरटेकिंग कमर्शियल एक्टिविटीज़। तो इसका मतलब क्या हो गया कि जो entrepreneur जो होते हैं वो एक नया बिजनेस, नया enterprise स्टैब्लिश करते हैं, लेकिन न्यू आइडिया और न्यू कॉन्सेप्ट से, मतलब जो आइडिया या जो प्रोडक्ट और सर्विस अभी तक मार्केट में नहीं थी वो उस पर काम करते हैं, उस सर्विस या या प्रोडक्ट को डेवलप करते हैं और then उसे कमर्शियल पब्लिश करते हैं, कमर्शियली उसे लॉन्च करते हैं। तो ये होता है हमारा entrepreneur का काम। तो हम लोग क्या समझ गए इन दोनों में से, जो businessman होते हैं वो एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट ऑफर करते हैं, बट entrepreneur एक न्यू प्रोडक्ट या न्यू सर्विस को ऑफर करते हैं। तो अगर मीनिंग समझ में आ गया ना तो बाकी की चीज़ तो बहुत ईजी है, बाकी की चीज़ तो आप खुद से ही बना लोगे। फिर क्या आता है, फिर आता है मार्केट प्लेयर और ये entrepreneur क्या बोला जाता है, मार्केट लीडर। तो businessman को मार्केट प्लेयर क्यों बोला जाता है? Businessman is called as market player. Why? क्योंकि जो businessman है वो एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट को ही फिर से मार्केट में लॉन्च कर रहा है, तो वो मार्केट का एक पार्ट हो गया, राइट। तो वो उसी में एक कंपटीशन का हिस्सा बन गया। लेकिन जो entrepreneur है ना वो मार्केट लीडर कहलाता है। क्यों कहलाता है? क्योंकि वो जो बिजनेस लॉन्च कर रहा है, वो जो बिजनेस स्टार्ट कर रहा है, वो अभी तक उस मार्केट में था ही नहीं, वैसा प्रोडक्ट था ही नहीं, तो वो पहला इंसान होता है जो उस टाइप का बिजनेस को स्टार्ट करता है। तो उससे इसलिए इन, इन्हें मार्केट लीडर कहा जाता है, क्योंकि ना आ, कोई मार्केट में है ही नहीं तो मैं ही मार्केट लीडर होऊँगा ना। अगर आप एक क्लास है उसमें सिर्फ एक ही बच्चा पढ़ रहा है तो हमेशा वही फर्स्ट आएगा ना। तो ये होता है, आ, इसलिए इन्हें मार्केट प्लेयर और इन्हें मार्केट लीडर कहा जाता है। फिर क्या आता है इनका डिफरेंस में, businessman क्या होते हैं, ये कॉम्पेरेटिवली लेस रिस्क टेकर होते हैं। वो uh, बहुत कैलकुलेटिव होते हैं इन नेचर में कि अगर मैं इस पे इन्वेस्ट करता हूँ तो मुझे इतना प्रॉफिट मिलेगा या नहीं मिलेगा। आप businessman को इन्वेस्टर से डेफिनेटली कंपेयर कर सकते हो कि वो लोग को मेन मोटिव जो होता है पैसा कमाना, मतलब प्रॉफिट कितना मिल सकता है मुझे, तो वो रिस्क को मद्देनज़र देख के ही डिसीज़न लेते हैं। बट entrepreneur क्या क्या होते हैं, वो हाई रिस्क टेकर होते हैं। इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल कौन सा होगा, हमारे इलॉन मस्क। तो वो क्या करते हैं, अजब आ, उनका अजब ही लाइक आइडिया है या ड्रीम है, यू रीयूजेबल रॉकेट्स वो आ, बनाना चाहते हैं। तो उस पर उन्होंने अपना बहुत सारा पैसा लगा दिया, बहुत मतलब बहुत सारा पैसा लगा दिया। अगर आप उनकी कभी बायोग्राफी पढ़ोगे ना, आप तब जानोगे कि वो जो थे एक टाइम पे इनका उनका एक बिजनेस काम से निकाल दिया गया था उनको, तो उनके पास जो भी पैसे थे ना वो पूरा का पूरा एक प्रोजेक्ट में लगा दिया। तो वो लोग बहुत हाई रिस्क टेकर होते हैं। ओके, तो इसलिए businessman एक entrepreneur से डिफरेंट होता है या entrepreneur एक businessman से डिफरेंट होता है। तो यहाँ पे हम लोग समझ गए। फिर क्या आता है, creates place in the existing market. तो ये सेकेंड पॉइंट से रिलेटेबल है। तो ये क्या होता है, ये businessman एग्जिस्टिंग मार्केट में ही उस मार्केट का एक पार्ट बन जाते हैं, मार्केट प्लेयर बन जाते हैं। एग्जिस्टिंग मार्केट में ही वो अपना प्लेस क्रिएट करते हैं। लेकिन entrepreneur क्या करते हैं, ये न्यू मार्केट को ही क्रिएट कर देते हैं, क्योंकि अभी तक वो प्रोडक्ट या सर्विस तो मार्केट में थी ही नहीं। ये जो ये तो पहले होते हैं ना जो उस टाइप के प्रोडक्ट या सर्विस को लॉन्च करते हैं। तो आ, ये एक न्यू मार्केट को क्रिएट कर देते हैं, क्योंकि जब इंटरनेट आया होगा तब तक आ, कोई ऐसे थे नहीं ना जो इसको यूज़ करते थे, मोबाइल वगैरह इंटरनेट को यूज़ करते थे। बट जब वो आया धीरे धीरे एक मार्केट तैयार हो गया। ओके, तो ये होता है entrepreneur. Businessman क्या होता है, conventional method for doing things. कुछ भी चीज़ करते हैं वो ट्रेडिशनल जो मेथड होता है उन्हीं को यूज़ करते हैं अपने डे टू डे एक्टिविटीज़ में। बट entrepreneur क्या करते हैं, ये bring innovation and creativity. Same चीज़ भी अगर कर रहे हैं ना तो उसमें कुछ क्रिएटिविटी डालेंगे जिससे वो एक यूएसपी तैयार कर सके, एक यूनिक सेलिंग प्रोपोजिशन तैयार कर सके, और फिर वो अपने कस्टमर को बताएंगे कि आप अगर मुझसे ये चीज़ ख़रीदते हो ना तो ये चीज़ आपको उसके पास नहीं मिलेगी, इसीलिए आपको मुझसे ख़रीदना चाहिए। तो ये क्या करते हैं, ये ब्रिंग ये इनोवेशन को लाते हैं, ये क्रिएटिविटी को लाते हैं। तो ये ये काम कौन करता है, हमारा entrepreneur.
और हमारा इसके बाद जो डिफरेंस है वो क्या होता है, businessman का मेन गोल होता है प्रॉफिट कमाना और entrepreneur का मेन गोल होता है ये प्रॉब्लम्स, लोगों की प्रॉब्लम को सॉल्व करना। ऐसा नहीं कह सकते कि entrepreneur का मेन entrepreneur पैसे नहीं कमाते या पैसा उनका मेन मोटिव नहीं होता है, मोटिव नहीं होता है, मेन मोटिव नहीं होता है उनका। उनका मेन मोटिव होता है कि मैं लोगों की प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करूँ। जैसे रेड बस का कहानी अगर आप सुनोगे ना, उनके जो आ, कैसे स्टार्ट हुआ था, तो वो जब अपने घर जाना चाहते थे दिवाली या होली में, I don't know तो कि कौन सी चीज़ थी, कौन सा फेस्टिवल था, तो उस समय उनको बस नहीं मिल पा रहा था। तब उनके आ, मतलब उनको बस में सीट हाँ नहीं बुक ही नहीं हो रहा था बस उनका। तब उनको आइडिया आया क्यों ना मैं एक ऐसा ऐप बनाऊं जिससे मैं पहले ही बुक करके रखूं, जिससे मुझे लास्ट टाइम पे बुकिंग करने की ज़रूरत ही ना पड़े। तो ये क्या करते हैं, entrepreneur प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं और ये मेन मोटिव ही इनका यही होता है, यही इनको मोटिवेटेड रखता है। ओके सो अब नेक्स्ट डिफरेंस हमारा क्या आता है? नेक्स्ट डिफरेंस आता है कि businessman जो होते हैं they always try to beat their competitors. मतलब इनका जो मेन मोटिव होता है कि मैं अपने कॉम्पिटिटर को कैसे हरा सकता हूँ, क्योंकि मेरा मेन मोटिव तो प्रॉफिट कमाना है ना, तो वो कैसे भी हो मुझे अपने कॉम्पिटिटर को बीट करना है, दैट्स ऑल। बट एक entrepreneur का माइंडसेट या उनका थिंकिंग अप्रोच क्या होता है कि entrepreneur जो होते हैं they focus on learning from their competitors. अगर हमारा कॉम्पिटिटर जो है वो हमसे अच्छा कर रहा है तो हम वो ऐसा क्या चीज़ इम्प्लीमेंट कर रहा है जो हम लोग इम्प्लीमेंट नहीं कर रहे हैं, तो वो क्या करेंगे, वो उस चीज़ों उन चीज़ों को अच्छे से एनालाइज करेंगे एंड then वो भी अपने बिजनेस में उसको इम्प्लीमेंट करेंगे। एंड क्यों करेंगे, ultimately try to beat their competitors. दोनों एक ही चीज़ कर रहे हैं, क्योंकि अगर आपको मार्केट में बने रहना है तो आपको अपने कॉम्पिटिटर से अच्छा ही करना पड़ेगा, राइट। लेकिन businessman का अप्रोच होता है कि जस्ट मुझे अपने कॉम्पिटिटर को हराना है, उसका बारे में नेगेटिविटी भी बोल देगा वो तो। बट entrepreneur जो होते हैं वो अपने कॉम्पिटिटर से सीखते हैं और देन अपनी उस चीज़ को अपने उसी चीज़ को या उससे बेहतर उस चीज़ को अपने बिजनेस में इम्प्लीमेंट करते करते हैं। तो ये भी एक डिफरेंस होता है। एंड ये जो लास्ट है वो मेरा अप्रोच है और टेक अवे है इस दोनों कॉन्सेप्ट में। तो बिज़नेस क्या है, एक मेथड है। मतलब आपने आ, देखा कि यहाँ पे एक पर्टिकुलर स्टेट में या एक पर्टिकुलर रीजन में आपने देखा कि यहाँ पे आ, ये सारे बिजनेस बहुत अच्छे चल रहे हैं और अगर मैं भी करता हूँ तो मेरे बिजनेस भी अच्छे चलने की संभावना है। लेकिन आ, तो ये क्या हो गया, एक मेथड हो गया, राइट, जो सभी कर रहे हैं आप भी वही जाके करने लग रहे हो, तो ये एक method as a method consider किया जाएगा। बट एंटरप्रेन्योरशिप जो होता है ना वो एक माइंडसेट है। माइंडसेट कैसे है कि अगर एक चाय वाला भी है ना, अगर वो देखता है कि फोर टू फाइव किलोमीटर कोई भी हाईवे में या कोई स्पेसिफिक प्लेस में आप देखते हो कि यहाँ पे वो चीज़ की सुविधा नहीं है। अगर मैं वहाँ जाके चाय भी बेचता हूँ तो मेरा अच्छा का मैं लोगों को मैं लोगों की लाइफ में वैल्यू ऐड कर पाऊँगा, क्योंकि उनको वहाँ से वहाँ ट्रैवल नहीं करना पड़ेगा सिर्फ चाय पीने के लिए। तो ये क्या हो गया, ये एक एंटरप्रेन्योरशिप का, एक entrepreneur का माइंडसेट हो गया कि मैं कैसे लोगों के लाइफ में वैल्यू ऐड कर दूँ, मैं कैसे एक यूएसपी तैयार कर दूँ अपना। तो ये होता है businessman versus entrepreneur. ऑलमोस्ट दोनों सेम चीज़ करते हैं, लेकिन बहुत uh, लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये entrepreneur क्या नया वर्ड आ गया। तो मैंने सोचा एक वीडियो बना लेता हूँ उस पर। तो आज की इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको कोई भी टर्म जो है जो कंफ्यूज करता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। अगर मैं उसके बारे में जानता होऊंगा तो मैं पक्का बनाऊंगा वीडियो, अगर नहीं भी जानता होऊंगा तो मैं कोशिश करूंगा कि मैं पढ़ सकूं, मैं उसके उसके बारे में पढ़ सकूं। और अगर मैं एक उसके बारे में पढ़ के मुझे लगता है कि मैं अगर बना सकता हूँ वीडियो, मैं I definitely make. Okay, तो आज की इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.